हाँ ये ध्यान देंगे, इसमें क्या कर सकते हैं। ऑप्शन में देखते हैं कौन सा ट्रू है ना। तो इसको देखूँ, और ये log one by four five है। तो एक बात तो मैं ये कह दूँ कि log टू थ्री है, ये ग्रेटर देन वन है, log टू टू वन होता है। और जो ये है, इस पे बात करूँ तो ये क्या है, इसको अपने लिख सकते हैं माइनस लॉग फोर फाइव। ये तो रियल में वन से बड़ी होगी लेकिन माइनस है, ये लेस देन ज़ीरो है, मतलब ये ग्रेटर देन वन है और ये लेस देन ज़ीरो है, तो ये बड़ा कैसे हो सकता है, गलत बात, सही जा रहा है। ये ध्यान दीजिए, ये लॉग फाइव सेवन है, लॉग फाइव फाइव वन होता है तो this should be greater than one. ये लॉग बेस एट थ्री है, this should be less than one, क्योंकि लॉग एट एट वन होता है, तो ये बड़ा कैसे हो सकता है, गलत बात, सही जा रहा है। अच्छा, बेस सेम है और वन से बड़ा है, तो जो बड़ा होता है वो रियल में बड़ा होता है। बेस सेम है और वन से बड़ा है तो जिसके अंदर बड़ी वैल्यू होती है वो बड़ा होता है, तो ये भी गलत बात, रूट फाइव। फोर्थ को चेक करें तो ये क्या है, आइए टू को उधर लेके जाते हैं। अच्छा ये ट्रू है ना, तो मानता हूं कि शुरू में ट्रू है, तो देख लेंगे ट्रू होगा तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकते हैं ना। टू की पावर वजह होल कितना आ रहा है बताइए, one by four plus one by three, seven by twelve, और इधर कितना आ जाएगा, थ्री की power one by three, two की power one by four plus one by three, ठीक है। तो ये रियल में कितना है, इसमें फोर का आप मल्टीप्लाई कर दीजिए ताकि बेस सेम बना दे रहा हूं। तो इसको क्या लिख सकता हूं, टू की पावर सेवन का power one by twelve greater than three की पावर फोर का पावर वन बाई ट्वेल्व। अब मुझे पता है टू की power seven is greater than three की पावर फोर, क्योंकि एट्टी वन है और वो तो एक सौ अट्ठाईस जाएगा। यदि अंदर वाला सेम है और पावर सेम है तो ये भी वैल्यू क्या होगी, ग्रेटर ही होगी। Hence is D is the correct answer. ठीक है, चारों ऑप्शन को क्रॉस चेक कर दिए। पहले ऑप्शन में क्या था, ये पॉजिटिव है वो तो निगेटिव है, दूसरे वाले में ये वन से बड़ा है वन से छोटा, तीसरे वाले में जब बेस सेम हो और वन से बड़ा हो तो जो बड़ा वैल्यू इनपुट करते हैं वही बड़ी होती है, ये गलत बात। दूसरे में क्या किए, टू को उधर लेके आए और बेस सेम बना दिए, मतलब पावर टू की पावर ये सेवन बाई ट्वेल्व है तो टू की power seven one by twelve, three की power four one by twelve बना दिया मल्टीप्लाई करके, तो कंपेयर कर दिया वन बाई ट्वेल्व की पावर जो सबसे ज्यादा वैल्यू होगा वही होगा, तो टू की पावर सेवन पता है कि थ्री बाई फोर से बड़ा है तो वैल्यू ज्यादा हो गई। आइए।